अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ Wajeeha Zubair. नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि अगर आप बच्चे का दिन अच्छा गुजारना चाहते हैं तो उसकी रात की रूटीन लाजमी बनाएं। नाज़रीन, बच्चे का दिन कितना अच्छा गुजरेगा ये डिपेंड करता है उसकी सुबह कितनी अच्छी हुई है, और सुबह अच्छी किस तरह से होगी जब उसकी रात की रूटीन बनी हुई होगी। तो आज हम आपको वो बातें बताएंगे जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि बच्चे की रात की रूटीन आपको किस तरह से बनानी है। सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट बात, रात में सेहतमंद ग़िज़ा लें। यानी अगर बच्चे का पेट रात में भरा हुआ होगा, वो पेट भर के खाना खा कर सोएगा तो उसको अच्छी और पुरसकून नींद आएगी। जैसे एक खातून का मेरे पास फ़ोन आया, वो कह रही थी, बच्ची छोटी थी उनकी, कहने लगी रात भर मेरी बच्ची मुझे परेशान करती है, मेरी नींद पूरी नहीं होने देती, ना खुद उसकी नींद पूरी होती है। मैंने वजह पूछी, कहने लगी कि बच्ची जो वो खाना जल्दी खा लेती है, यानी शाम में छः सात बजे तक खाना खा लेती है, उसके बाद फिर वो सोती रात में ग्यारह बारह बजे है और सोने से पहले वो एक घंटा पहले, डेढ़ घंटा पहले वो फीडर पीती है और उसके बाद सो जाती है। मैंने उनसे कहा कि जब तक बच्चे का पेट भरा हुआ नहीं होगा उसको अच्छी और पुरसकून नींद आएगी ही नहीं। आपको चाहिए उसको खाना आप नौ बजे तक खिलाएं, यानी कि सोने से दो घंटे पहले खाना खिलाएं और सोने से आधा घंटा पहले उसको फीडर पिला दें आप, वो रात में तंग ही नहीं करेगी आपको। उनकी बच्ची ने उसके बाद रात में उनको परेशान नहीं किया, क्योंकि जब बच्चे का पेट भरा होता है वो पुरसकून नींद लेता है। इसीलिए रात में बच्चे को पेट भरे खाना खिलाएं। खाने में किस तरह की चीज़ें शामिल होनी चाहिए? रात के खाने में मीठी चीज़ें शामिल नहीं होनी चाहिए, यानी कि चॉकलेट्स, टॉफ़ीज़ या इस तरह की चीज़ें मीठी होती हैं, कोशिश करें वो बच्चा रात में ना खाए या बहुत ज़्यादा हैवी फूड ना खाए रात में बच्चा, क्योंकि अगर बहुत हैवी फूड खाएगा तो ऑब्वियसली रात में वो फूड उसका डाइजेस्ट नहीं हो सकेगा और रात में होता है उसको बेचैनी हो, रात उसकी अच्छी ना गुजरे। डॉक्टर्स भी कहते हैं कि अगर आपने कोई बहुत पुरतकल्लुफ़ खाना खाना है, हैवी खाना खाना है, तो उसको दिन में खाएं, क्योंकि उसको पूरा दिन मिल जाएगा उस खाने को डाइजेस्ट करने के लिए। अगर बच्चा रात में इतना हैवी खाना खा रहा है तो उसकी रात हो सकता है इसकी वजह से अच्छी ना गुजरे। इस टॉपिक में मैंने तफसील से एक वीडियो बनाई है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा बच्चों को किस तरह खाने खिलाने चाहिए। तो खाने के बाद हम सेकंड चीज़ पे आते हैं, यानी कि रूटीन। बच्चे का रूटीन होना क्या चाहिए। तो रूटीन के हवाले से पहली चीज़ क्या है, बच्चे का कमरा साफ़ सुथरा होना चाहिए। यानी जब बच्चा अपने कमरे में सोने के लिए जाए तो उससे पहले वो अपना रूम बिल्कुल साफ़ कर दे। रूम को पुरसकून होना चाहिए, साफ़ सुथरा होना चाहिए। देखिए, अगर रूम में फैलावा होगा, चीज़ें बिखरी हुई होंगी, आपको अंदाज़ा नहीं है कि बिखरी हुई चीज़ें किस तरह से हमारे ऊपर नेगेटिव असरात डाल रही होती हैं। बाज़ दफ़ा हम डिप्रेशन की तरफ चले जाते हैं इस फैलावे की वजह से, तो फिर नींद अच्छी कैसे आएगी? तो ज़रूरी है कि बच्चा सोने से पहले अपना कमरा साफ़ करे, उसकी हैबिट बना दें आप। जब तक रूम साफ़ नहीं होगा तुम्हें सोना नहीं है, पहले रूम साफ़ करो उसके बाद सोना है। दूसरी चीज़, रीडिंग लाजमी करवाएं। अगर बच्चा बहुत छोटा है, रीडिंग नहीं कर सकता है, तो आप ख़ुद कोई किताब लेके उसमें से कहानी या कुछ भी बच्चे को सुनाएं। इस तरह बच्चे की आहिस्ता आहिस्ता आदत बन जाएगी ख़ुद रीडिंग करने की। बच्चे बड़े हैं तो आप उनको कोई भी अच्छी सी बुक दें, आप कहें कि ये तुम पढ़ो, मुझे बताओ तुमने क्या पढ़ा इसमें, या आप उनसे सवालात पूछें कि इस बुक में तुमने क्या सीखा, किस तरह की चीज़ें थीं, तुमने एंजॉय किया। इस तरह क्या होगा, बच्चा उस किताब को पढ़ेगा और दिलचस्पी से पढ़ेगा कि जब मैं पढ़ लूँगा तो मुझे सवालात भी होंगे कि इस किताब में क्या था और किताब कैसी लगी। तीसरी बात, सोने और जागने का टाइम फ़िक्स होना चाहिए, फिर वो चाहे वीकेंड ही क्यों ना हो। वीकेंड में भी हम देखते हैं ना, बच्चे रात भर जाग रहे होते हैं कि नहीं कल तो छुट्टी है हमारी, उससे क्या होता है उनका रूटीन बिल्कुल आउट हो जाता है। तो आपने कोशिश करनी कि वीकेंड पे भी बच्चों का सोने और जागने का एक टाइम बिल्कुल फ़िक्स होना चाहिए कि इस टाइम पे सोना है और इस टाइम पे उठना है। चौथी बात, कमरे में रोशनी का ख़ास ख्याल रखें। बहुत तेज़ रोशनी कमरे में नहीं होनी चाहिए, उससे भी नींद डिस्टर्ब हो रही होती है। रात में आप नाइट बल्ब या हल्की रोशनी कमरे में रखें। उसके बाद आपने कमरे में इस बात का ख़्याल रखना है कि अगर सर्दियां हैं तो कमरा गर्म होना चाहिए और गर्मियां हैं तो ठंडा होना चाहिए कमरा। यानी कमरा जितना पुरसुकून होगा बच्चे को इतनी अच्छी नींद आएगी, इतनी पुरसुकून नींद लेकर वो उठेगा और जितनी पुरसुकून नींद लेगा उसकी सुबह इतनी अच्छी होगी। पांचवी बात, सुबह की तैयारी रात में कर लें आप भी और बच्चा भी। यानी बच्चे ने सुबह नाश्ते में क्या खाना है, लंच में क्या लेकर जाना है, ये आप रात में सोच लें और कोशिश करें कि जितना आप प्रिपेयर करके रात में रख सकती हैं फूड, आप इतना करके रख दें ताकि सुबह आपका टाइम बहुत ज़्यादा इस काम में ना लगे। और बच्चों को भी चाहिए कि अपना यूनिफॉर्म, बैग, अपने शूज़ और हर वो चीज़ जो उनको सुबह चाहिए होगी वो रात में ही सेट करके सोएं। बहुत से घरों में हमने देखा है कि वो सुबह जो है बच्चों की टाई नहीं मिल रही होती है या शूज़ पॉलिश नहीं होते हैं, सॉक्स नहीं मिल रहे होते हैं। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। हर चीज़ रात में बच्चे ख़ुद अपनी प्रिपेयर करके सोएं। ये माँ की ज़िम्मेदारी नहीं है। अगर बच्चे बड़े हो गए, छोटे बच्चे हैं, बहुत छोटे बच्चे हैं, तीन साल चार साल में आजकल बच्चे स्कूल जा रहे होते हैं, इतने छोटे बच्चे हैं तो फिर तो ज़ाहिर है माँ की ज़िम्मेदारी कि उनकी हर चीज़ को रखे। लेकिन अगर बच्चा इससे बड़ा है, छः साल का, सात साल का बच्चा है, तो उसको अपनी चीज़ें ख़ुद मैनेज करनी चाहिए, उसको हर चीज़ ख़ुद प्रॉपर तरीके से रखनी चाहिए। छठी और अहम बात, अपनी आंखें खुली रखें।
यानी ऐसा नहीं होगा आपने बच्चे से कह दिया जाओ सो जाओ, अब आप देख नहीं रहे हैं कि वो वाकई में सो भी गए हैं या नहीं सोए हैं। या आपने बच्चे से कह दिया कि भाई अपनी हर चीज़ रख के सोना, अपना बैग पैक करके सोना, अब आपने देखा ही नहीं कि बच्चे ने वाकई में ये काम किया भी है या नहीं किया है। या आपने रीडिंग का कह दिया बच्चे से कि हाँ भाई तुम रीडिंग कर लो, अब आपने उसे फॉलो अप लिया ही नहीं है कि कितनी रीडिंग की, कैसी रीडिंग की, या आपने देखा ही नहीं रीडिंग कर भी रहा है या नहीं कर रहा है। तो आपका अपनी आंखें खुली रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप बच्चे से कह दिया कि जाके सो जाओ तो इसका मतलब ये नहीं कि वाकई में जाके सो जाएगा। आपको जाके उसके रूम में चेक करना होगा कि वो वाकई में सोया भी है या नहीं सोया है। क्योंकि ऐसा होता है कि मेरे साथ भी ऐसा हुआ कि कुछ दिन पहले की बात है, मुझे नींद बहुत ज़्यादा आ रही थी, मैं सो गई और मैंने इन लोगों से कहा कि भाई तुम लोग भी सो जाओ। आप यकीन करें दो घंटे बाद मेरी आँख खुली है, तीनों बच्चे जाग रहे थे। क्यों? क्योंकि उन्होंने देखा कि माँ भी सो गई हैं, बाप भी सो गए हैं, हमें हमारे रूम में भेज दिया, अब हमारी चॉइस है कि हम सोएं या ना सोएं। तो बच्चों को आप कितना ही ट्रेन कर लें, लेकिन अगर आपकी उन पर निगाह नहीं होगी तो बच्चे बच्चे होते हैं, वो फिर चीज़ों को फॉलो नहीं करते हैं, रूल्स को फॉलो नहीं कर रहे होते हैं। तो अगर आपको नींद बहुत आ रही है तब भी पहले बच्चों को उनके रूम में भेजें, उनको सुलाएं और फिर कोशिश करें उसके बाद आप सो जाएं। रात की रूटीन अगर आपने सेट कर ली तो इंशाअल्लाह आपके बच्चे की सुबह बहुत अच्छी होगी, रिलैक्स होगा बच्चा, उसको टेंशन नहीं होगी कि मेरा होमवर्क हुआ है नहीं हुआ है, मेरी चीज़ें प्रॉपर तरीके से रखी हुई हैं नहीं रखी हुई हैं, हर चीज़ उसकी प्रॉपर होगी। सुबह किसी किस्म की टेंशन नहीं होगी बच्चे को और ना ही आपको किसी किस्म की टेंशन होगी कि अभी मुझे बच्चे का जो है वो ब्रेकफास्ट बनाना है तो मुझे किस तरह से बनाना है, क्या बनाना है, लंच में क्या दूँ। ये तमाम चीज़ें आपकी रात में हो चुकी होंगी। उम्मीद है ये वीडियो पसंद आई होगी आपको। कमेंट्स में ज़रूर अपनी राय का इजहार कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।